आप देख रहे हैं FASTERPLUS NEWS और नगर पंचायत का चुनाव हो रहा है पूरे उत्तर प्रदेश में और सभी प्रत्याशी जो है अपने मुद्दाओं को लेकर के सामने आ रहे हैं। कोई कह रहा है कि हम आपके यहाँ का ये विकास कर देंगे, अपने वार्ड का ये विकास कर देंगे, सभी का अलग अलग मुद्दा है। इन्हीं मुद्दाओं पे चर्चा करने के लिए FASTERPLUS NEWS जो है सभी प्रत्याशियों से मिलकर उनके सवाल पूछ रहा है कि आप क्या विकास करने वाले हैं। इसी तरह जो है हम जनपद गोरखपुर के पिपराइच नगर पंचायत में आ गए हैं और बड़े गांव जो पहले गांव हुआ, ग्राम सभा हुआ करता था, इस समय जो है नगर पंचायत में जोड़ दिया गया है, बदलाव कर दिया गया है, बदल दिया गया है। इसी के साथ हमारे साथ मौजूद है इस समय वार्ड नंबर तीन के प्रत्याशी हैं, सभासद प्रत्याशी। इनसे हम बातचीत करेंगे, कुछ तीखे सवाल और कुछ मीठे सवाल पे बातचीत करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
स्वागत स्वागत आपका भी।
सर आप आ, मिली जानकारी के अनुसार आप आ, देश की सेवा किए हैं, फौजी हैं एक, तो सवाल वहीं से शुरू करते हैं। आ, आज छठ का पर्व है और छठ पर्व की आपकी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपको भी।
आप देश की सेवा किए हैं, फिर अचानक से राजनीति में कैसे आना हुआ हो गया आपका?
राजनीति के तरफ तो हमारे पूरे परिवार का ही, हमारे परिवार का ही रहा है। पचपन साल तक इस ग्राम सभा के कंटिन्यू प्रधान हम लोग रहे हैं, हमारे परिवार के लोग रहे हैं। उसके बाद हम चौबीस साल ग्यारह महीना, सॉरी करेक्शन, चौबीस साल दो महीना हम अपनी सर्विस सीमा सुरक्षा बल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का करके हम अपने ग्राम सभा में आए हैं। और आते ही मैं भाजपा को ही मैं तुरंत मैं ज्वाइन किया। पहले से मैं था।
ड्यूटी कहाँ कर रहे थे?
ऑल इंडिया में सिर्फ आंध्रा, उड़ीसा और केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र यही हमसे बचा है। बाकी ऑल इंडिया में कहीं छः ही महीना किया हूँ, एक साल किया हूँ, दो साल किया हूँ, तीन साल किया हूँ, लेकिन किया हूँ ऑल इंडिया में। हर जगह कोई स्टेट मेरे से बाकी नहीं है जो बॉर्डर एरियाज़ हैं। ता तो मेरे से सीनियर्स भी आज जो है फेसबुक पर या व्हाट्सएप पे लोग भेज रहे हैं। मेरे कम से कम हज़ारों, लगभग सैकड़ों मित्र हैं। अभी सीमा सुरक्षा बल में लोग काम कर रहे हैं। लेकिन अगर पैसा कमाना ना, आज एक लाख रुपया छोड़ करके हम यहाँ ना आते। हम अपने ग्राम सभा के विकास और सिर्फ विकास, इन लोगों का दुख चैन जो भी है, मैं ऐसा व्यक्ति बचपन से ही मेरी ये हर हमेशा रहा है कि कभी किसी इन लोगों को जो है किसी भी तरह का जो है दुख हम देख करके खुश नहीं रहे हैं, पर कर्तव्य होगा।
सब कहते हैं, जनता कहती है कि ऐसा बातें जैसे सभी नेता लोग करते हैं चुनाव के पहले, और चुनाव जीतने के बाद मिलवे ना करते हैं। ऐसे में फौजी जी मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं। मेरा जब घर ही यही है, मेरा मकान, मेरा ज़मीन जायदाद, पूरी अचल संपत्ति मेरी जब यही है तो हम और कहाँ उड़ करके जाएंगे? हवा में तो रहेंगे नहीं। हम तो यहीं, मेरा मकान ही है, यहीं खाना पीना जीना मरना जीना सभी इन अपने ग्राम सभा के ही लोगों के बीच में है। हम कहाँ उड़ करके जाएंगे?
ये सब सवाल करते हुए हमको थोड़ा डर भी लग रहा है, क्योंकि आप, आप फौजी हैं और सम्मान जैसे आप लोगों का सर्वोपरि है।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, ऐसी बात नहीं है।
तो नेताजी जैसे कि विपक्ष में जो लोग भी कई सारे प्रत्याशी हैं, ऐसा जनता पे आरोप लगाते हैं कि जनता जो है शाम को मुर्गा, दारू, बोटी की मांग करती है। ऐसे में आप कितना बांटने वाले हैं? आपसे मांग की जा रही है कि नहीं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है ना हमारे नहीं नहीं, उसके जीता जा सकता है।
कि बिना उसके जीता नहीं जा सकता कहते हैं।
जो दिलों पे राज कर जाएगा, जो दिलों पे मानसिकता जिनके बैठ गए हैं हम कि अच्छा और नेक इंसान हम, थाना पुलिस जो भी हुआ है, कोई आज तक मैं अपने जीवन में किसी ग्राम सभा के लोगों से पैसा मैं पुलिस वालों को नहीं दिलवाने दिया, क्योंकि वो लोग भी थाने के भी लोग जानते थे कि ये फ़ौजी आदमी ईमानदार व्यक्ति हैं, इसलिए वो पीछे से हट जाते थे कि नहीं जो भैया कहेंगे वो सही है। तो मैं कहाँ खर्च कर पाऊँगा? नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। लोग करते
एक चीज़ नहीं समझ में आया हम लोगों को, पूरा वीडियो लोग भी जो लोग देख रहे होंगे उनको समझ नहीं आया। आपने वो जो फौज की जॉब जो है नौकरी छोड़ा क्यों?
नहीं, देखिए, हर हमेशा जो जीवन में एक मिला हुआ समय है, अब सारा जीवन आप वहीं खर्च कर देंगे, फिर अपने समाज में जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ अपने परिवार अपने समाज के लिए आपने क्या योगदान दिया, इसलिए यह समझ करके मैं वॉलंटियर रिटायरमेंट चौबीस साल दो महीना।
कितना साल सर सेवा दिए हैं? क्या कहेंगे सर, आज छठ का पर्व है और आने वाले चुनाव को लेकर के लास्ट में हम अपने वार्ड की जनता से, अपने नगर पंचायत की जनता से।
उस विषय में हम लेकर के हम क्या बोल सकते हैं।
धन्यवाद। और ये रहे फौजी जी जो वार्ड नंबर तीन बड़े गांव के प्रत्याशी हैं और हमारी बातचीत इनसे हुई कुछ मुद्दाओं पे। आप लोग भी इनके लिए क्या कमेंट, जो भी दर्शक हैं आप लोग देख रहे हैं, इनके लिए अपना जो है जो भी मत है वो हमारे कमेंट में लिखिए कि ये कैसे व्यक्तित्व हैं, इनका क्या चरित्र है, कैसे इनका व्यवहार है। आप लोग कमेंट जरूर करें। देखते रहें FASTERPLUS NEWS। धन्यवाद।